अजय आलोक अजय आलोक।
अंजना जी।
ठीक है।
देखिए अंजना जी, भारतीय जनता पार्टी अगर अपनी राजनीति के शुरुआती दिन से लेके आज तक अगर हिंदू धर्म को महत्व देते आई है, पूजा पुजारी संतों के साथ बैठती है, योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री बना दिया, तो ये उनके दल के डीएनए, उनके पैटर्न में है। ये कोई अतिशयोक्ति नहीं है, ये पूरे देश को पता है। सवाल तो तब उठता है ना जब आप ये सोचिए कि कोई सर्जन फिजिशियन का काम करने लगे, अब न्यूरो सर्जन पेट की सर्जरी करने लगे, थोड़ा अटपटा सा लगता है। तो आज digvijay singh को देख के जो ये सवाल उठ रहे हैं वो इसीलिए उठ रहे हैं क्योंकि ये तो उनका पोर्ट्रे नहीं था ना।
और और गोलपुत्र अगर cancer कैंसर ठीक हो जाए वो भी तो आश्चर्य का बात है ना।
shifting the goal post खुद करते हैं, गोल पोस्ट शिफ्ट खुद करेंगे तो सवाल उठेंगे, उसके बाद जवाब देंगे।
मनोजीत दादा आसছি আমি एक सेकेंड वेट कीजिए,
हिंदू धर्म, आस्था, हिंदू आतंकवाद, ये सब बातें भूल के।
रुक जाइए अभी, अजय आलोक को पूरी करने दीजिए। हाँ, लेकिन अजय आलोक, अजय आलोक नहीं नहीं अजय आलोक, लेकिन एक काउंटर क्वेश्चन है अजय आलोक, एक काउंटर क्वेश्चन है और वो ये है कि भारतीय जनता पार्टी ने देश की राजनीति की धुरी धर्म बना दी है, इसीलिए तमाम पार्टियां अब ये समझ गई हैं कि इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है।
तो मैं ये कह रहा हूं कि कांग्रेस लगातार अपना गोल पोस्ट शिफ्ट कर रही है और उससे एक ही बात साबित
तो कोई चुनाव हारने के लिए तो आता नहीं है चुनाव में मैदान में।
नहीं, मैं ये नहीं मानता हूं, मैं ये नहीं मानता हूं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पहले तमाम सो कॉल्ड सेकुलर दल जो हैं वो इस देश में धर्म की राजनीति ला चुके थे अल्पसंख्यक तुष्टिकरण से, और वो इस लेवल तक बढ़ा दिया था कि इस देश की बहुतायत आबादी अपने आप को सेक्लूडेड फील करने लगी थी। ये एक कांटे की सच्चाई है। हर लोग जानने लगा था कि देश, जब देश, देश का प्रधानमंत्री कहे कि देश के संसाधनों पर पहला हक अ-, अ-, अल्पसंख्यकों का है, तो बहुसंख्यकों के मन में क्या विचार जाएगा? धर्म की राजनीति से जोड़ने की शुरुआत सोनिया गांधी के एरा में हुई और ये मजबूती के साथ होती चली गई और बहुत सारे क्षेत्रीय दलों ने भी उसका पालन किया। और भारतीय जनता पार्टी तो उन्नीस सौ चौरासी, उसके पहले जनसंघ, हमेशा हिंदुत्व की विचारधारा लेके चली है। हम एलाइज हैं, हम जानते हैं, हम।
ठीक ठीक है।